सब कुछ ग्रीन ग्रीन है और सस ब्रेक्स इनटू इनको एन। हेलो एवरीवन, आज हम लोग liverworts के बारे में डिस्कस करेंगे। प्लांट किंगडम का जो भी चैप्टर है उसमें liverworts से क्वेश्चन आता है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए पढ़ना तो जरूरी है। liverworts की सबसे पहले हैबिटेट, हैबिटेट क्या होती है कि liverwort जिस भी नेचुरल प्लेस में रहता है उसको liverworts की हैबिटेट कहते हैं। अब हैबिटेट इसकी कैसी होती है? मॉइस्ट, मतलब जहां पे पानी से भीगा हुआ एनवायरनमेंट रहता है, भीगा भीगा समा जहां पे रहता है वहां पे ऐसा कुछ है। सैडी, छायादार, किसी भी छाया वाली जगह पे ये ग्रो करना पसंद करते हैं। और इंपॉर्टेंट बात है, जैसे कि आप स्ट्रीम्स, स्ट्रीम्स का मतलब है नाला। आपने देखा होगा कोई नाला चलता है, कोई रिवर चल रही होती है, कोई एक पतली सी नहर चल रही होती है, तो उन जगहों पे मॉइस्चर बहुत अच्छे से मिल जाता है, उन जगहों को स्ट्रीम्स कहते हैं। तो उनके किनारों पे ये ग्रो हो जाते हैं, है ना। जैसे ज़्यादातर पहाड़ी रीजन्स में, जैसे आप नैनीताल, देहरादून, मंसूरी ऐसी जगह घूमने जाओ तो वहाँ पे कहीं कहीं पानी के नाले चल रहे होते हैं और नालों के किनारों पे पत्थरों पे बहुत आसानी से आपको इस तरीके से चिपकी हुई किस प्लांट्स की बॉडी दिख जाएगी। आप कुछ लोग इसे कहोगे ये तो एल्गी है यार, लेकिन नहीं, ये वो bryophytes प्लांट्स हैं जो एल्गी से ज़्यादा डेवलप्ड होते हैं, इनकी बॉडी ज़्यादा डेवलप्ड होती है। तो वैसी में liverworts है। नाम इसका liverwort इसलिए रखा गया था क्योंकि शुरू में इसके लीवर से दवाइयां बनाई जाती थी। हाँ, कम ऑन प्लीज, दवाइयां बनाई जाती थी इससे, इसलिए liverworts नाम पड़ गया। लेकिन आज की डेट में इसका कोई खास रोल है नहीं, है ना। मार्सी ग्राउंड, ये मार्सी ग्राउंड समझते हो जहां पे मीथेन गैस प्रोड्यूस हो रही होती है, वहां भी आपको इस तरीके से लाइकेन की तरीके से, है ना, ये भी liverworts भी ग्रो होते दिख जाएंगे, है ना। डैम्प सॉइल, डैम्प सॉइल का मतलब ही वही होता है मॉइस्चर वाली जगह। और जो बार्क ऑफ ट्री, कई बार ये पेड़ों की छाल पे भी ग्रो हो जाते हैं, पेड़ों की बार्क पे भी ग्रो हो जाते हैं, डीप इन द वुड्स, और भाई लकड़ी के अंदर भी ये ग्रो कर जाते हैं। डिपेंड करता है कि वो लकड़ी किस लेवल की डिकम्पोज हो चुकी है, ये उन पे ग्रो हो जाते हैं। तो ये तो इनकी हैबिटेट थी। हैबिटेट ध्यान रखना कि इतनी सारी हैबिटेट्स इसकी हैं जहां पे ये ग्रो हो सकते हैं, है ना। आगे हम बात करते हैं plant body of liverworts. Liverworts की प्लांट बॉडी आपको देखने से क्या लग रही है? किसी भी जैसे सबस्ट्रेटम से चिपकी हुई है। कैसे चिपकी हुई है? किसी भी जमीन से, स्टोन से, रॉक से, चट्टानों से ये चिपकी हुई होती है, है ना। The body is thalloid. Thalloid body का मतलब होता है इसमें रूट्स, स्टेम्स, लीव्स कुछ भी नहीं होता। और ये डॉर्सी वेंट्रल, डॉर्सी वेंट्रल का मतलब होता है फ्लैट। इसकी बॉडी या तो होगी फ्लैट और या कैसे होने वाली है, क्लोजली अप्रेस्ड, और ये बिल्कुल सबस्ट्रेटम से चिपकी रहेगी, है ना। इसको बोलते हैं dorsiventral and closely appressed to the substratum. Dorsiventral flat होगी और कैसी होगी? अटैच्ड होगी। कैसी होगी? अटैच्ड होगी। किसके साथ? सबस्ट्रेटम के साथ चिपकी रहेगी। मैट लाइक फिनिशिंग। आप समझ लो आपने पत्थरों को लगा रखा अपने घर पे, उस पर कालीन बिछा दी है, सिमिलरली यहाँ पे कालीन बिछ जाती है, है ना, कालीन जैसी स्ट्रक्चर बिछ जाती है, है ना। मलमल सा कपड़ा आप अपने घर में स्टोन्स के, मार्बल्स के बने हुए फर्श पे बिछा दो, कुछ वैसा ही मंजर इधर भी होता है। ग्रीन कलर का ये नेचुरल, आप यहाँ पता लोग नेचुरली वहां पे जाके बड़ा अच्छा फील करते हैं। उनको पहली बार ऐसा लग रहा होता कि यार जिस चट्टानों पे, जितने पहाड़ों पे मैं घूमने आया हूं वो सब कुछ ग्रीन ग्रीन है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, फोटोसिंथेसिस ज्यादा होता है, ऑक्सीजन वहां प्रोड्यूस कर रहे होते हैं। हालांकि ऊंचाइयों पे ऑक्सीजन कम होती है, हमारे ब्लड सेल्स का नंबर बढ़ता है, लेकिन आपको महसूस नहीं होगा। अगर ऐसी जगहों पे जाओगे आपको बड़ा अच्छा महसूस होगा। जिन भी कोस्टल रीजन्स में बारिश ज़्यादा होती है ना, वहाँ की पहाड़ियों में ये बहुत आसानी से ग्रो कर जाते हैं, बड़ा मज़ेदार जगह बनती है इनके। आगे देखते हैं, the leafy members have the tiny leaf like append. तो इसमें लीफ भैया नहीं होती है, लीफ तो होती नहीं है। फिर कहोगे कि लीफ लाइक अपेंडेजेस होते हैं, लीफ लाइक स्ट्रक्चर्स होती हैं इसमें, है ना। तो लीफ लाइक स्ट्रक्चर्स होती हैं और दो रो में लगी होती हैं। जब भी liverworts के लीफी मेंबर्स की बात करोगे तो इस तरीके से आपको क्या मिलेगा कि एक रो लाइक स्ट्रक्चर होगी, उसमें कुछ इस तरीके से लीफ लाइक स्ट्रक्चर्स लगी रहती हैं, ऐसे कुछ लीफ लाइक स्ट्रक्चर्स लगी रहती हैं, और ये इसका लीफी मेंबर है बच्चों, है ना। तो ऐसा कुछ आपको ये थर्ड पॉइंट देखने को मिलता है। इसका एक एग्जांपल है मार्केंसिया। वैसे आपकी जानकारी के लिए बता दूं, रिक्सिया भी नाम का एक liverwort होता है। रिक्सिया, रिक्सिया मार्केंसिया जैसा होता है वैसे ही रिक्सिया भी होता है। और एक मजे की बात, इसमें एंथेसिरोस भी होता है, एंथेसिरोस। लेकिन हालांकि हमारे एनसीईआरटी में सिर्फ किसकी बात की गई है, ओनली द मार्केंसिया। तो Marchantia is a bryophyte and specially that is a liverwort. तो हम कह सकते हैं मार्केंसिया एक liverwort है, रिक्सिया भी एक liverwort है और एंथेसिरोस भी एक liverwort है। तो ये थे हमारे liverworts की प्लांट बॉडी। liverworts के बारे में अपन पढ़ रहे हैं। पहले उन्होंने उनकी हैबिटेट के बारे में बात की हुई है और उसके बारे में हम उनकी बॉडी की बात कर रहे हैं। इनकी बॉडी होती कैसी है, थैलॉइड बॉडी होती है, रूट स्टेम लीव्स कुछ भी नहीं होता, but root like, stem like और लीफ लाइक स्ट्रक्चर्स तो होती हैं। और लीफी मेंबर्स में लीफ लाइक अरेंजेस होते हैं जो दो रो में अरेंज होते हैं। देखो एक रो आपको इधर दिख रही होगी और एक रो इधर दिख रही होगी, तो ये दो रो में इनकी लीफ लाइक अपेंडेजेस अरेंज होते हैं। I write here leaf like, leaf like appendages, तो इसमें लीफ लाइक अपेंडेजेस हो रहे होते हैं in two row, in two row, जो दो रोज में अरेंज होते हैं। आपको समझ आ गई ये बात, बहुत बढ़िया। आगे बात करते हैं एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन liverworts. जब भी हम रिप्रोडक्शन की बात करेंगे तो हम सबसे पहले प्रिफर करेंगे कि हम रिप्रोडक्शन में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करें। We will talk about the asexual reproduction. तो भैया दो ही तरीके हैं जिसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा। एक तो कह रहा by the formation of the gemmæ, gemmæ या गैमा नाम की स्ट्रक्चर्स बनती हैं। तो वो गैमी प्लूरल वर्ड है, कैसा है, प्लूरल।
Word, W R D, ये प्लूरल वर्ड है। और जब सिंगुलर वर्ड की बात करेंगे तो बोलेंगे गैमा, गैमा। तो गैमा कैसा है? ये सिंगुलर वर्ड है, सिंगुलर। तो गैमा एक स्ट्रक्चर होती है जिसको हम सिंगुलर कहते हैं, गैमी मतलब plural. By the fragmentation of thalli, thalli मतलब कि थैलस है ना, थैलस जो होता है T H A double L U S, तो थैलस जो होता है सिंगुलर वर्ड होता है, थैली मतलब बॉडी ही थैलॉइड है तो उसको थैली या थैलस कहते हैं। अब इस थैलस का फ्रेगमेंटेशन होगा, तो फ्रेगमेंटेशन में होता क्या है कि इसका जो थैलस होता है वो थैलस क्या करता है, thallus breaks into, thallus breaks into parts, parts में टूट जाता है बेटा। इन पार्ट्स को हम लोग फ्रेगमेंट्स कहते हैं। क्या कहते हैं? फ्रेगमेंट्स। तो पार्ट्स जो होते हैं इनके फ्रेगमेंट्स में टूट जाते हैं और हर एक फ्रेगमेंट ग्रो करके एक नया बॉडी बना देता है। क्या लिख देंगे? ईच फ्रेगमेंट, ईच फ्रेगमेंट, हर फ्रेगमेंट क्या करता है? Each fragment grow to become, grow to become a new body, एक नई बॉडी बना लेता है। इस तरीके से इसमें रिप्रोडक्शन होता है। अब हम ये देख लेते हैं जो ये गैमी का फॉर्मेशन है ये कैसे होता है। इस पे क्वेश्चन आता है, कभी भी क्वेश्चन आ सकता है। आप ये देख रहे हो ये फॉर्मेशन ऑफ गैमा या फॉर्मेशन ऑफ गैमी का कंडीशन है। आप इसमें जो ये नजर देख रहे हो पूरा का पूरा green part and that is the thallus, thallus है बेटा, बॉडी है, बॉडी है इसकी, थैलस या बॉडी है इसकी, किसकी? ब्रायोफाइट में liverworts की बॉडी है। लेकिन आपको ये स्ट्रक्चर कुछ दिख रही होगी, ऐसी कुछ स्ट्रक्चर दिख रही होगी, तो इसको बोलते हैं कप। इसको क्या बोलते हैं? कप। और इसको बोलते हैं गैमा कप। क्या बोलते हैं? Gamma cup. ये नॉर्मल कप नहीं है, बहुत ही स्पेशल वैरायटी की कप है ये। हाँ, इसको गैमा कप कहते हैं। और इस गैमा कप के अंदर आपको छोटी छोटी बड्स दिखाई पड़ रही हो या नहीं पड़ रही हो। मैंने इन गैमा कप्स को इनके थैलस से तोड़ा है, उनके अंदर के गैमीज को निकालने की कोशिश की है और ये मैंने अपने खुद हाथों से किया है। आप अगर किसी हिल स्टेशन पे जाएंगे, ऐसे स्ट्रक्चर आपको बहुत कॉमनली दिखेंगे। आप उन्हें तोड़िए और उनके अंदर से गैमा को ऑब्जर्व करने की कोशिश कीजिए, गैमा कप को भी ऑब्जर्वेशन करने की कोशिश कीजिए, तो ये आपको बहुत फ्रिक्वेंटली समझ में आ जाएगा। ये प्लांट्स हैं, इन बॉडी के अंदर गैमा कप्स बनते हैं और गैमा कप्स के अंदर क्या बनती हैं? गैमा बनते हैं या गैमी बनते हैं। कैसे देखते हैं। आपको ये भी नजर आ रहा होगा, थोड़ा क्लियर दिख रहा होगा, यहाँ पे क्लियर दिख रहा होगा, वो सेम चीज यहाँ पे क्लियर भी दिख रही होगी। मैंने दो बार डायग्राम डाल दिया है, ऐसा कुछ नहीं है, दोनों का एक ही मतलब है। आगे बात करते हैं गैमा आर स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर। तो ये स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर्स होते हैं, किसमें बनते हैं? गैमा आर ग्रीन, ये ग्रीन होते हैं, मल्टी सेलुलर होते हैं। गैमा, गैमा कैसे होते हैं? मल्टी सेलुलर होते हैं और एसेक्सुअल बड्स होती हैं। क्योंकि ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करेंगी ना तो इन्हें बड्स कहते हैं, बट ये बड्स एसेक्सुअल बड्स हैं।
Gemma are developed in small receptacles. जो स्मॉल रिसेप्टेकल्स होते हैं उनको हम गैमा कप्स कहते हैं। गैमा कप्स, जैसा मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया, आपको डायग्राम से दिखाया, वैसे ही यहां पे लिखवाया और वही आपको फिर से सुनाया कि gemma are developed in, gemma are developed in, gemma are developed in small receptacle structures called the gemma cup. हो गया। आगे बात करते हैं gemma cups are located on the thalli. तो ये थैलस या बॉडी के ऊपर प्रेजेंट होते हैं। गैमा कप कहां प्रेजेंट होते हैं? गैमी, थैलस या बॉडी के ऊपर प्रेजेंट होते हैं। द गैमा बिकम्स, गैमा कैसे हो जाते हैं? गैमा बाद में डिटैच हो जाते हैं, किन से? थैलस से अलग हो जाते हैं, है ना, गैमा कप से अलग हो जाते हैं, गैमा कप से निकल जाते हैं, पेरेंटल बॉडी से निकल जाते हैं। और फिर गैमा का काम होता है जर्मिनेट करना। तो देखो ध्यान रखना, जब भी फॉर्मेशन ऑफ गैमा होगा, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा, और उस एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में गैमा जर्मिनेट करेगा तो फिर वो नया इंडिविजुअल बॉडी बनाएगा, है ना। तो ज्यादातर बर्ड्स या स्पोर्स जर्मिनेट करके नई बॉडी बना रहे होते हैं। यहां ये गैमा कप जो होते हैं उनसे गैमी निकल जाते हैं और गैमी फिर जर्मिनेट करके नई बॉडी बनाते हैं। आपको डायग्राम के लिए मैं यहां पे बता सकता हूं कि कुछ ऐसा होता है गैमा कप की कहानी। आपको ये मंजर नमज, आपको ये कहानी समझ में आएगी कुछ ऐसे। ये है गैमा कप और इसके अंदर कुछ इस तरीके से गैमा लगा होता है, ये गैमा लगा होता है। आप कहोगे सर आपने रेड कलर से बना दिया, गैमा तो ग्रीन होता है यार, इतना ध्यान तो रख लेते। तो देखो भाई ये ग्रीन गैमा कप बना दी, चलो इसके अंदर क्या बनेगी आपकी, ये गैमा बनेगा, ये गैमी बनेगी, ठीक है ना, ऐसी कुछ होती है गैमी। तो ये गैमी जो होती है इससे बाहर निकल आती है और ये गैमी ही जर्मिनेट करके नया थैलस बना देती है। इतना समझ में आ गया, यही यहां पे हो रहा था। आगे बढ़ते हैं। Gemma is singular, gemma is singular word. हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है क्वेश्चन का कि गैमा क्या है, सिंगुलर वर्ड है, सिंगुलर वर्ड है। और गैमी, गैमी का मतलब होता है प्लूरल वर्ड है। बहुत सारे गैमा को हम गैमी कहते हैं, गैमी कहते हैं बहुत सारे गैमा को। आगे बात करते हैं sexual reproduction in liverworts. Liverwort sexual reproduction कैसे करता है? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए आपको पता है गैमीट्स होने चाहिए। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि ये एल्गी से थोड़ा डेवलप्ड लेवल के हैं, तो इसमें सेक्स ऑर्गन्स भी होते हैं। सेक्स ऑर्गन्स होंगे, कैसे होंगे? तो सेक्स ऑर्गन्स इनके जो होते हैं वो या तो सेम थैलस पे बनते हैं या तो डिफरेंट थैलस पे बनते हैं। सेम थैलस पे भी बनते हैं या मतलब डिफरेंट। जैसे आपने देखा होगा कि पपाया के प्लांट अगर होता है तो उस पर या तो मेल फ्लावर लगते हैं और ये दूसरे पपाया के प्लांट पे फीमेल फ्लावर लगते हैं। तो जिस तरीके से हम मेल, ह्यूमन मेल और फीमेल अलग होते हैं, सिमिलरली पपाया के केस में भी ऐसा होता है कि एक पपाया का प्लांट पूरा का पूरा मेल फ्लावर वाला होगा और एक दूसरा फीमेल फ्लावर होगा। दोनों पपाया के बीच में क्या होता है, पॉलिनेशन या सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है।
आपने इसे समझना पड़ेगा। अब ट्वेल्थ वाला जब हम सीरीज चालू करेंगे उसमें चीज कवर कर रहे होंगे। अब आपको यह समझने की बात है कि इसी तरीके से इसमें भी अलग-अलग बॉडी पे, अलग-अलग प्लांट बॉडी पे भी ये सेक्स ऑर्गन्स बन सकते हैं। सेक्स ऑर्गन्स जो होते हैं, ये सेक्स ऑर्गन्स मेल या फीमेल सेक्स ऑर्गन्स जो होते हैं, male and female sex organs जो होते हैं, वो सेम बॉडी पे भी बन सकते हैं, अलग-अलग बॉडी पे भी बन सकते हैं। जैसे मैंने अगर ये थैलस बना दिया, ये ब्रायोफाइट का थैलस बना दिया, और इस थैलस में ये देखा कि इनमें राइजोइड्स से इनकी बॉडी जो है नीचे जुड़ी हुई है, और इस पे मेल पार्ट भी बन रहा है और इस पे फीमेल पार्ट भी बन रहा है, तो ये कैसा हो गया थैलस? ये हो गया बाइसेक्सुअल थैलस। तो मेल और फीमेल पार्ट दोनों एक ही थैलस पे हो सकते हैं, एक ही बॉडी पे हो सकते हैं, बॉडी बाइसेक्सुअल होगी। या फिर कह सकते हैं कि जिस तरीके से ये थैलस है ना, उस थैलस पे मेल पार्ट ही सिर्फ प्रेजेंट हो, किसी दूसरे थैलस पे सिर्फ फीमेल पार्ट ही प्रेजेंट हो, तो ऐसे केस को बोलेंगे मेल एंड फीमेल। तो ये कंडीशन हो गई यूनिसेक्सुअल वाली, ये कंडीशन हो गई बाइसेक्सुअल वाली। वही कहना चाहता है कि male and female sex organs इनके सेम थैलस पे भी बन सकते हैं और डिफरेंट थैलस पे भी बन सकते हैं। अब हमारे मन में एक क्वेश्चन आता है कि भाई आप चलो ठीक है, मान लिया कि इनके सेक्स ऑर्गन्स जो होते हैं वो बनते हैं, लेकिन उन सेक्स ऑर्गन्स में क्या बनते हैं? गैमेट्स बनते हैं। तो आप कहोगे कि चलो ये बता दो इनके सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता कैसे है। The question is here right now asking how sexual reproduction occurs या how sexual reproduction takes place. We are going for the answer. Answer says the sexual reproduction in the bryophytes. Bryophytes में स्पेशली हमको पुराना लास्ट टॉपिक हमने जब डिस्कस किया था, जब हम ब्रायोफाइट्स के बारे में बात कर रहे थे तो हमने सेम टॉपिक पढ़ा था। इसमें आपको पता होगा किसमें सेक्स ऑर्गन्स एंथ्रेजॉइड्स जो होते हैं वो सेक्स ऑर्गन एंथ्रीडियम के अंदर होते हैं। तो अगर आप देखोगे ध्यान से तो इसमें ये जो पार्ट हमने पढ़ा था, इसमें जब भी हम यहां पे आते हैं किसका देख लेते हैं, ब्रायोफाइट्स, ये देखो तो ये जो इसका आर्चिगोनियोफोर है और ये आर्चिगोनियम है, ये क्या है? आर्चिगोनियम, आर्चिगोनियम। तो ये आर्चिगोनियम क्या है? ये है फीमेल पार्ट। क्या है? फीमेल पार्ट होता है। और ये क्या है? एंथेरिडियोफोर। और ये क्या है? एंथेरिडियम। क्या है? एंथेरिडियम। और ये एंथेरिडियम और आर्चिगोनियम, तो ये फीमेल पार्ट है और ये मेल पार्ट है। तो जो एंथ्रीडियम होता है वो क्या प्रोड्यूस करता है? एंथ्रीजॉइड्स प्रोड्यूस करता है। एंथ्रीडियम, एंथ्रीडियम क्या प्रोड्यूस करता है? एंथेजॉइड्स प्रोड्यूस करता है। आर्चिगोनियम क्या प्रोड्यूस करता है? आर्किगोनियम या आर्चिगोनियम क्या प्रोड्यूस करता है? वो फीमेल सेक्स ऑर्गन्स जिसको एग कहते हैं। तो यहां तो बनेगा एग, फीमेल पार्ट है तो यहां पे क्या बनेगा? एग। और यहां क्या बनेंगे? एंथीरोजॉइड्स।
एंथीरोजॉइड्स। और हमने ये कहा था पिछले वीडियो में कि एंथीरोजॉइड्स कैसा होता है, बाइफ्लैजिलेटेड होता है, और जो एग कैसा होता है वो नॉन फ्लैजिलेटेड होता है। इस तरीके से इनके सेक्स ऑर्गन्स में क्या बन चुके हैं, गैमेट्स बन चुके हैं। अब इन्हीं चीज को लेके हम आगे डिस्कस कर रहे हैं कि भाई इसमें कैसे होगा liverworts में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो हम आ चुके हैं यहां पर इस पॉइंट के बारे में। तो इसमें एंथ्रेजॉइड्स जो कहां बन रहे हैं, एंथ्रीडियम के अंदर। और हमने बात की थी ये एम्फीबियंस होते हैं प्लांट किंगडम के, इनको एंथ्रेजॉइड्स को मूव करने के लिए स्पर्म्स की तरह होते हैं एंथ्रेजॉइड्स, इनको मूव करने के लिए वाटर की जरूरत पड़ती है, वाटर। तो ये वाटर में रिलीज हो जाते हैं और एंथेजॉइड किसके कांटेक्ट में, आर्चिगोनियम के पास पहुंच जाते हैं, और आर्चिगोनियम के पास पहुंचकर वो एग से फ्यूज कर जाते हैं। और जब एग से कोई भी मेल गैमेट फ्यूज करता है जाइगोट बनता है। क्या बनता है? जाइगोट बनता है, और जाइगोट बन जाता है। जाइगोट होता है डिप्लॉइड। तो डिप्लॉइड जाइगोट या डिप्लॉइड सेल क्या करेगा, आप ही बोलो, ये ग्रो करेगा, डिवाइड करेगा, स्पोरोफाइट बॉडी बना देगा। तो जाइगोट क्या करता है, इमीडिएट रिडक्शन डिवीजन या मियोसिस नहीं करता है, do not नहीं करता है, तो ये मियोसिस नहीं करता है। जाइगोट ब्रायोफाइट में जाइगोट मियोसिस नहीं करता है, एल्गी में जाइगोट मियोसिस करता है। हम देख रहे थे एल्गी में मियोसिस करता है बट इसमें नहीं करता है। और जाइगोट क्या करता है, डेवलप कर देता है, प्रोड्यूस कर देता है, किसको, स्पोरोफाइट बॉडी को डेवलप कर देता है। इस तरीके से आपने देखा कि इनकी बॉडी गैमेटोफाइट, उस पे sex organs gametophyte, sex organs के अंदर गैमीट्स वो भी हैप्लॉइड या गैमेटोफाइट बॉडी का पार्ट, लेकिन गैमीट जैसे ही फ्यूज करते हैं जाइगोट बनता है, और ये जाइगोट कैसा होता है, डिप्लॉइड होता है। और ये जाइगोट डिप्लॉइड क्या बना देता है, स्पोरोफाइट, जो भी डिप्लॉइड होता है। इसलिए कह सकते हो कि जाइगोट से लेकर स्पोरोफाइट तक जो भी जनरेशन है वो डिप्लॉइड जनरेशन है, डिप्लॉन्टिक जनरेशन है। प्लांट के हम दो जनरेशंस पढ़े थे, पिछले वीडियोस में जाके देख लेना। अब हम बात करते हैं कि स्पोरोफाइट और liverwort. देखो स्पोरोफाइट आपने बना दिया तो अब आप देख भी लो स्पोरोफाइट होता कैसे है। तो इनका स्पोरोफाइट कैसा होता है, स्पोरोफाइट ऑफ liverworts, स्पोरोफाइट जो liverworts का होता है वो डिफरेंशिएटेड होता है किसमें, फुट, सीटा एंड कैप्सूल। अगर मैं ऐसा बता दूं कि ये कुछ है फुट, ये सीटा और ये कुछ कैप्सूल, तो देखो ये हो गया भैया फुट, फुट का मतलब बेस, बेस ऑफ स्पोरोफाइट, और ये क्या है स्टेम लाइक बेटा, ये है सीटा, स्टीटा लिख दिया मैंने, सीटा। और ये क्या है? ये है कैप्सूल। क्या है? कैप्सूल है। और ये बॉडी कैसी है? स्पोरोफाइट। तो ये सब कुछ कैसा होता है? ये फुट, सीटा और कैप्सूल क्या होता है? फुट भी डिप्लॉइड होता है, सीटा भी डिप्लॉइड होता है और कैप्सूल भी डिप्लॉइड होता है। लेकिन अब इसकी सेल्स, जो सेल्स है वो क्या करेंगी? मियोसिस करके बड़े सारे स्पोर्स बना देती हैं। आया समझ में? तो इनको हम स्पोर्स कहते हैं। और ये स्पोर्स कैसे होते हैं? हैप्लॉइड स्पोर्स होते हैं। ये ध्यान रखने की बात है, स्पोर्स कैसे होते हैं? हैप्लॉइड होते हैं। इस तरीके से हमने बात की कि कैप्सूल बनता है, फुट, सीटा एंड कैप्सूल तीन पार्ट होते हैं किसमें? Sporophyte of liverworts. तो liverworts के स्पोरोफाइट में तीन पार्ट होते हैं, फुट, सीटा एंड कैप्सूल। इस तरीके से आपको समझ आया कि ये तीन part capsule, seta and foot होते हैं। अब क्या होगा? कैप्सूल के अंदर, कैप्सूल के अंदर बच्चों क्या होगा? मियोसिस सेल डिवीजन होगा और मियोसिस सेल डिवीजन से स्पोर्स बनेंगे। स्पोर्स कैसे होंगे? हैप्लॉइड। मियोसिस सेल डिवीजन जब भी होगा हैप्लॉइड सेल्स बनेंगे। और ये स्पोर्स जो होते हैं जब भी जर्मिनेट करते हैं तो स्पोर्स होते कैसे हैं? हैप्लॉइड। तो जर्मिनेट करके क्या बना दे देते हैं? गैमेटोफाइट की बॉडी बना देते हैं। और गैमेटोफाइट कैसा होता है? हैप्लॉइड ही होता है। तो इसलिए स्पोर्स हमेशा गैमेटोफाइट बनाएंगे, हमेशा क्या करेंगे? माइटोसिस करके गैमेटोफाइट बनाएंगे। और ये मल्टी सेलुलर बॉडी होती है गैमेटोफाइट, जो स्पोर से डेवलप हो रही होती है। तो स्पोर किसमें डेवलप होते हैं? गैमेटोफाइट में। गैमेटोफाइट क्या करता है? गैमेट्स बनाता है। किसके अंदर? सेक्स ऑर्गन्स के अंदर। सेक्स ऑर्गन से गैमेट बनकर क्या होते हैं? फ्यूज होते हैं। फ्यूज होके क्या बनाते हैं? जाइगोट बनाते हैं। जाइगोट से क्या बनता है? स्पोरोफाइट बनता है। स्पोरोफाइट में तीन पार्ट कौन से होते हैं? फुट, सीटा, कैप्सूल होते हैं। कैप्सूल क्या करता है? मियोसिस करता है। क्या बनाता है? स्पोर्स बनाता है। कैसे स्पोर्स बनाता है? हैप्लॉइड स्पोर्स बनाता है। हैप्लॉइड स्पोर्स क्या करते हैं? मियोसिस नहीं, माइटोसिस करते हैं। मियोसिस नहीं, माइटोसिस करते हैं। और माइटोसिस करके क्या बना देते हैं? गैमेटोफाइट बना देते हैं। और इस तरीके से इनमें एक साइकिल चलता रहता है, उसी को हम लाइफ साइकिल कहते हैं। तो इनकी लाइफ साइकिल में स्पोरोफाइट भी आ गया, गैमेटोफाइट भी आ गया, इसलिए इनकी स्पोरोफाइट बॉडी और गैमेटोफाइट बॉडी दोनों होती है किसमें? लाइफ साइकिल में। इसलिए इसको हैप्लॉइड भी फॉर्म होती है, डिप्लॉइड फॉर्म भी होती है। इसलिए इस लाइफ साइकिल को क्या कहते हैं? हैप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल कहते हैं। ये समझ के रखना। इसके आगे हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट video में, गैमेटोफाइट ऑफ मॉसेस। तो मॉसेस की थोड़ी सी कहानी अलग है, यहां से हम नेक्स्ट video की बात करेंगे। तब तक के लिए ट्यून अप रहिए और देखते जाइए इन छोटे-छोटे सेगमेंट्स के वीडियोस को। आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए। अगर आप इलेवेंथ और ट्वेल्थ के बच्चे हो तो मुझे कमेंट में जरूर बताओ, मैं आपके बोर्ड के हिसाब से ट्वेल्थ में और इलेवेंथ के हिसाब से फाउंडेशन कोर्स की स्टार्टिंग कर दूंगा। ये रिपीटर्स लोगों के लिए है जिनको अपना ब्रशअप करना है, एनसीईआरटी क्लियर करनी है, उनके लिए ये सीरीज चल रही है। तो ये सीरीज तो ऑलमोस्ट सभी के लिए है, इलेवेंथ भी इसमें आएगा, ट्वेल्थ भी आएगा, लेकिन ट्वेल्थ को मैं स्पेशली बोर्ड के लिए ध्यान रखूंगा, उसमें NEET का भी काम हो जाएगा, और इलेवेंथ के लिए फाउंडेशन स्टार्ट करूंगा, उसके लिए इलेवेंथ वालों का काम हो जाएगा। साथ में जिन बच्चों को लग रहा है कि अभी हमारा हमने ड्रॉप ले लिया लेकिन हमें बेसिक्स बहुत अच्छे से समझने हैं, तो वो इलेवेंथ वाला भी सीरीज चालू कर सकते हैं। तो स्पेशली हमने तीन सीरीज चलाने हैं, एक इलेवेंथ के लिए, एक रिपीटर्स के लिए और एक ट्वेल्थ के लिए। बड़े सारे वीडियोस, बड़े सारे कॉन्सेप्ट और बहुत सारे क्वेश्चंस आपको इस सेशन में देखने को मिलने वाले हैं। 2025 में बहुत शानदार चीजें होने वाली हैं। Be ready for tune up. All the best, keep studying, keep motivating yourself.